हेलो नमस्कार दोस्तों, क्या हाल चाल है। फाइनली यहाँ पर आप देख सकते हैं अब miui के थीम स्टोर पर आप यहाँ पर कोई भी third party theme है उसको यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। फाइनली गाइस यहाँ पर अच्छी गुड न्यूज आ चुकी है। कोई भी third party theme है उसको गाइस आप यहाँ से इजीली वन क्लिक में इंपोर्ट कर सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं और अपने डिवाइस में गाइस यहाँ पर उसको अप्लाई कर सकते हैं। और ये भी गाइस यहाँ पर परमानेंट सेट होने वाली है, कोई एक घंटे दो घंटे के बाद डिफॉल्ट नहीं होने वाली है। परमानेंट सॉल्यूशन आज की इस वीडियो में बताने वाला हूँ। सो मेक श्योर गाइस आप वीडियो के साथ बने रहना और आपने हमारे चैनल techrush को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो ऐसे ही हिडन टिप्स और ट्रिक्स देखने के लिए Xiaomi के आप हमारे चैनल techrush के साथ बने रहना। तो चलिए गाइस शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। तो गाइस यहाँ पर चलिए वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक छोटा सा इन्फॉर्मेशन बता देता हूँ आपको। यहाँ पर जो भी स्टेप में बताऊँ वो उसको सबसे पहले आपको ध्यान से फॉलो करना है, एक भी स्टेप को मिस नहीं करना है, वरना ये फीचर है वो आपके डिवाइस में वर्क नहीं करेगा। अगर यहाँ पर आपको अभी शो करके दिखाऊँ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कोई भी इंपोर्ट का ऑप्शन देखने को नहीं मिलता है। तो सबसे पहले आपको डिस्क्रिप्शन में जाके तीन एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है। उनमें से सबसे पहले जो एप्लीकेशन है उसका नाम है ऐप क्लोनर, दूसरा है सॉलिड एक्सप्लोरर और तीसरा है miui theme store का एक लेटेस्ट वर्जन। अब यहाँ पर जो भी स्टेप बोलूं चलिए वन बाय वन आप उसको फॉलो कीजिए। सबसे पहले ऐप क्लोनर को डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लीजिए अपने डिवाइस में। इसके बाद इस ऐप को करना है आप लोगों को ओपन। ओपन करते ही कुछ इस तरह का आपकी डिवाइस में इंटरफेस ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको मे बी लेटर पर टैप कर देना है और यहाँ पर आपको लिखा हुआ देखने को मिल जाता है एपीके फाइल। यहाँ पर आपको करना है टैप। अब आपकी डिवाइस में यहाँ पर कोई भी थीम स्टोर का अपडेट शो नहीं करेगा क्योंकि आप फर्स्ट टाइम ओपन करते हो। तो यहाँ पर गाइस आप लोगों को प्लस का सिंबल देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आपको टैप करना है और सिलेक्ट करना है फ्रॉम अ फाइल, यानी कि आप अपने फाइल मैनेजर से कोई फाइल सिलेक्ट करते हैं। अब आपको गाइस डाउनलोड की जो फाइल है वो डाउनलोड फोल्डर में होगी, जहां पर भी होगी वहां से जाके आपको चूज करना है। जो लेटेस्ट वर्जन आया है थीम स्टोर का वो है चाइनीज बीटा अपडेट 3.9.2.2। इसकी भी गाइस आपको जो एपीके फाइल है वो मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में। उस एपीके ऊपर टैप करना है तो आपका गाइस यहाँ पर जो पैकेज फ्रेज है वो अनेबल हो जाएगा। कुछ इस तरह का इंफॉर्मेशन आप लोगों को शो करने लगेगा। अब जो अगला स्टेप है उसको गाइस कंप्लीटली वॉच करना है और ध्यान से फॉलो करना है। यहाँ पर लिखा हुआ है क्लोनिंग ऑप्शन। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो रेड डॉट लिखा हुआ है यहाँ पर है, उस पर टैप करना है क्लोनिंग ऑप्शन पर। तो सबसे पहला ऑप्शन देखने को मिल जाता है क्लोनिंग मोड। इस बटन पर टैप करना है और गाइस आपको सिलेक्ट करना है मैनिफेस्ट और कर देना है ओके, और कुछ आपको चेंजेस नहीं करना है। इसके अलावा यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है इग्नोर क्रेसिस, इसको ऑन करना है। यहाँ पर इग्नोर क्रेसिस को टैप कीजिए, ओके बटन पर क्लिक कर दीजिएगा। इसके बाद गाइस आपको स्क्रॉल डाउन करके बॉटम में चले जाना है और आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है नो किल, इसको भी आपको ऑन कर देना है, अनेबल करना है और कर देना है ओके। बस इतना ही आपको यहाँ पर जो चेंजेस है सेटिंग में वो करना है। बैक प्रेस करना है और गाइस आपको यहाँ पर एक क्लोनर का ऑप्शन शो करता है, तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है इस क्लोनर पर। यहाँ पर गाइस आप परमिशन को रीड कर लीजिए, ओके कर दीजिए और गाइस आपकी यहाँ पर जो एप्लीकेशन है वो क्लोन होना स्टार्ट हो जाएगी।
गाइस ये जो एपीके है वो वर्क क्या करती है, आपका Xiaomi theme store का जो ऑफिशियल वर्जन है उसके यहाँ पर क्लोन वर्जन को क्रिएट कर देगी। तो इसके मुताबिक गाइस आप यहाँ पर जो एपीके है उसका नया फाइल को अपडेट या अप्लाई कर सकते हैं, जिसकी मदद से हम यहाँ पर थर्ड पार्टी ऐप को यहाँ पर इजीली अप्लाई कर पाएंगे। फाइनली गाइस हमारी एपीके है वो क्लोन हो चुकी है, ऐप क्लोन लिखा हुआ आ चुका है, थीम वॉज क्लोन हो चुकी है। सिंपल सा इंस्टॉल ऐप पर टैप करना है, यानी कि आप अपने डिवाइस में यहाँ पर क्लोन ऐप है वो इंस्टॉल कर पाएंगे। अगर गाइस आपको यहाँ पर पैकेज नॉट फ्रेश ऐसा कुछ एरर आए तो उसको गाइस एक बार रिपीट करना है प्रोसेस सेम, तो आपकी डिवाइस में वर्क करने लगेगा। फाइनली गाइस यहाँ पर हमारा जो लेटेस्ट वर्जन है थीम स्टोर का वो यहाँ पर इंस्टॉल हो चुका है। अब गाइस यहाँ पर देख सकते हैं आपके डिवाइस में यहाँ पर क्लोन वर्जन लिखा है, तो यानी कि क्लोन का सिंबल है, और जो आपका डिफॉल्ट वर्जन होगा थीम स्टोर का वो कुछ इस तरह का होगा, यानी कि आपके डिवाइस में दो दो थीम स्टोर है वो अनेबल हो चुकी है। अब गाइस यहाँ पर ध्यान से स्टेप को फॉलो करना है, चलिए वो आपको सबसे पहले मैं बताता हूँ। अब यहाँ पर क्लोन वर्जन का जो थीम स्टोर है उसको कर लेना है ओपन। ओपन करते गाइस आपको यहाँ पर रिबूट का पूछा जाएगा कि रिबूट योर डिवाइस, इसको गॉट इट पर टैप कर देना है, यानी कि इग्नोर कर देना है। माई अकाउंट में चले जाना है, यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा थीम्स का ऑप्शन, यहाँ पर आपको टैप करना है और गाइस बूम आपका यहाँ पर इंपोर्ट फाइल मैनेजर है वो अनेबल हो चुका है। जैसे ही टैप करेंगे तो गाइस आप लोगों को यहाँ पर चूज पैकेज का ऑप्शन आ जाएगा। अगर यहाँ तक वीडियो देखा है और आपने स्किप कर दिया आना आगे का पार्ट, तो गाइस आपकी डिवाइस में ये वर्क नहीं करेगा, क्योंकि अब जो चेंजेस करना है वही मेन चेंजेस है। अब गाइस इतना करने के बाद आप लोगों को क्या करना है, सिंपल सा आप लोगों को जाना है अपने जो पुराना थीम स्टोर है यानी कि ऑफिशियल थीम स्टोर, उसको यहाँ पर लॉन्ग प्रेस करके रखना है, ऐप इन्फो में चले जाना है और यहाँ पर आपको फोर स्टॉप लिखा हुआ देखने को मिल जाएगा, वहां पर टैप कर दीजिए, ओके कर दीजिए। इसके बाद गाइस यहाँ पर क्लियर ऑल डेटा है, उसका क्लियर ऑल डेटा ओके कर दीजिए, यानी कि आपका जो पूरा डेटा है वो क्लियर हो चुका है। इतना सब कुछ करने के बाद आप लोगों को क्या करना है, आपको यहाँ पर ओपन करना है क्लोनर थीम को। क्लोनर थीम को ओपन करने के बाद आपको जाना है इंपोर्ट में और यहाँ पर फाइल मैनेजर में से जाके आपको डॉट एमटीजेड फाइल को चूज करना है। अब डॉट एमटीजेड फाइल कहाँ से फाइंड आउट करना है तो उसका भी जुगाड़ गाइस आपके भाई ने यहाँ पर निकाल लिया है। डिस्क्रिप्शन में आपको हमारी Telegram चैनल Xiaomi themes की लिंक मिल जाएगी। यहाँ पर हम काफी सारी Xiaomi की जो पॉपुलर थीम होती है, जो मेरे को पर्सनल फेवरेट रहती है, उसको यहाँ पर मैं अपलोड करता रहता हूँ। सिंपल से आप कोई भी फोटो को डाउनलोड कर ले, उसका प्रीव्यू चेक कीजिए कि आपको वो पसंद है या फिर नहीं। अगर मान लीजिए आपको ये थीम पसंद है तो सिंपल सा MTZ फाइल पर टैप करना है, यहाँ पर ओपन लिखा हुआ है वहां पर टैप करना है और गाइस आपकी जो फाइल है वो यहाँ पर सिंपल सा वन ही क्लिक में विदाउट एनी एड्स डाउनलोड हो जाएगी। यहाँ पर देख सकते हैं हमारे एपी 2022 करके जो थीम है वो डाउनलोड हो भी गई। कोई भी गाइस यहाँ पर स्पीड स्लो नहीं है, बिल्कुल फास्ट है।
अब आपको क्या करना है, सिंपल सा अगेन जाना है थीम में और चूज गाइस थीम कर लेना है अपने फाइल मैनेजर में से। तो हमने यहाँ पर फाइल डाउनलोड किया, हम जाएंगे डाउनलोड फोल्डर में। यहाँ पर हमने ऑलरेडी दो MTZ फाइल को सिलेक्ट किया हुआ है। मान लीजिए आपको दोनों को अप्लाई करना है तो दोनों को सिलेक्ट कर सकते हैं या वन बाय वन करके भी चूज कर सकते हैं। तो दिखाने के लिए गाइस यही थीम एपी 2022 को हम ले लेते हैं। यहाँ पर आपको ओके बटन पर टैप कर देना है। अगर वीडियो स्लो लगे तो फास्ट फॉरवर्ड कर सकते हैं। अब गाइस यहाँ पर इसको भी हमने चूज कर लिया। मान लीजिए आपको और भी कोई थीम ऐड करना है तो फाइल मैनेजर में जाना है और गाइस आप लोगों को जो भी थीम पसंद है उसको चूज कर लेना है। तो यहाँ पर आपने देखा हमने दोनों थीम को कर लिया है अप्लाई। अब गाइस अप्लाई करने से पहले आपको एक बात याद रखनी है, अब आपका ओपन करना है सॉलिड फाइल एक्सप्लोरर। यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इस तरह का इंटरफेस आप लोगों को देखने को मिल जाता है। अब आपके डिवाइस में फर्स्ट टाइम ओपन करेंगे तो इस ऐप में आपको जो भी परमिशन को अलाउ करना पड़े उसको अलाउ कर दीजिएगा। इसके बाद आपको जाना है एंड्रॉइड डेटा और इसके अलावा आपको थोड़ा सा स्क्रॉल करना है तो आप लोगों को गाइस यहाँ पर दो फाइल मैनेजर का जो लिंक है वो देखने को मिल जाएगा, जिसमें एक है com dot android dot theme manager और जो दूसरा है वो है com dot android dot theme managers. तो आपका जो मैनेजर लिखा हुआ है फर्स्ट फाइल है उसको लॉन्ग प्रेस करके डिलीट कर देना है। वैसे ये जो फाइल डिलीट करने वाले हैं वह है ऑफिशियल थीम स्टोर का। तो सिंपल सा इस फाइल को हम कर देंगे डिलीट। इस वीडियो को केयरफुली वॉच करो तो ही पता चलेगा। जो दूसरा थीम मैनेजर है जहां पर बैकग्राउंड में या पीछे एस लिखा हुआ है उसको हम रीनेम करके करेंगे यहाँ पर आर, यानी कि हम इसको ऐसे बताना चाहते हैं कि हमारी जो थीम मैनेजर है वो पुराना ही है। तो एस रिमूव करो, आर लगाओ और प्रेस कर दो ओके। अब गाइस इतना करने के बाद आपका यहाँ पर मोस्ट प्रोबेबली जो काम है वो खत्म हो जाता है। अब आप लोगों को जाना है अपने थीम में, यानी कि जो ऑफिशियल Xiaomi theme store है जो हमारा पहले था उसको करना है ओपन। यहाँ पर एग्री बटन पर टैप कर देना है और इसके अलावा आपको जाना है प्रोफाइल, यहाँ पर आपको ओके कर देना है। अगेन प्रोफाइल में जाना है, थीम में जाना है और बूम गाइस आप लोगों का यहाँ पर जो दोनों को दोनों थीम है जो हमने पहले थर्ड पार्टी वहां से इंपोर्ट किया, यहाँ पर देख सकते हैं इंपोर्ट का ऑप्शन नहीं है, यानी कि ये हमारा ऑफिशियल स्टेबल वर्जन है। तो यहाँ पर गाइस हमारी जो third party theme है वो सक्सेसफुल आ चुकी है। जो भी थीम को अप्लाई करना है सिंपल सा यहाँ पर अप्लाई बटन पर टैप कर देना है। जैसे कि यहाँ पर हम आपको दिखाने के लिए एक थीम ले लेते हैं जो कि वही है एपी 2022। यहाँ पर गेटिंग इन्फो आएगा और आप लोगों की थीम यहाँ पर सक्सेसफुल गाइस यहाँ पर अप्लाई हो जाएगी। चलिए यहाँ पर हम चेक भी कर लेते हैं। तो फाइनली गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं आपके सामने यहाँ पर हमने third party theme है उसको कर लिया है अपने डिवाइस में अप्लाई। तो गाइस ये कितना अच्छी बात है कि आप कोई कोई भी डिवाइस में गाइस अब से यहाँ पर third party theme को यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। अगर कोई भी दिक्कत आती है तो डिस्क्रिप्शन में हमने एक वेबसाइट की लिंक भी प्रोवाइड कर दी है जो कि हमारी है, वहां पर स्टेप बाय स्टेप आप लोगों को बता दिया है इसको कैसे यूज करना है। वैसे ही गाइस अगर आपको लगे कोई और थीम को ऐड करना हम जैसे कि हमने सनसेट वाइब को कर लिया अप्लाई, तो यहाँ पर अप्लाई भी होना स्टार्ट हो जाएगी। अगर आपको कोई भी एरर आ जाती है तो गाइस हो सकता है वो जो थीम है वो अभी राइट now MI के थीम सर्वर पर अवेलेबल नहीं है, डिजाइनर ने डिलीट कर दिया है, या फिर और कोई इश्यू हो सकता है जैसे कि रीजन का इश्यू। रीजन का इश्यू सोल्व करने के लिए आपको जाना है सेटिंग में, एडिशनल सेटिंग, यहाँ पर जाना है रीजन। राइट नाउ मैंने जो सेट करके रखा है वो है म्यांमार, क्योंकि म्यांमार में मोस्ट ऑफ जो थीम है वो सपोर्ट कर जाती है। इंडिया में कुछ कुछ थीम है वो गाइस आपको नल करके एरर प्रोवाइड कर सकती है। तो डेफिनेटली गाइस अपना जो रीजन है उसको भी चेंज करके देख सकते हैं। मान लीजिए आपको यही थीम यूज करना है तो आपसे क्या करना है, आपका जो यहाँ पर ऐप क्लोनर है ये जो नया वाला और ये जो थीम मैनेजर है नया वाला, उस दोनों को रिमूव कर देना है। जैसे कि यहाँ पर लॉन्ग प्रेस करके आप यहाँ पर ऐप इन्फो में जाके अनइंस्टॉल कर देंगे तो गाइस आपका कोई भी चिंता वाली बात नहीं है, क्योंकि हमने ऑफिशियल मेथड की मदद से अप्लाई किया हुआ है जो कि परमानेंट रहेगा और कोई भी गाइस आपका डिफॉल्ट पर सेट नहीं होगा। तो डेफिनेटली गाइस आप मेरे को वीडियो को लाइक करके बताओ क्या आपको ये आज का वीडियो पसंद आया, कुछ इंटरेस्टिंग लगा और क्या आपका ये जो ट्रिक है वो वर्क किया या नहीं। राइट नाउ मेरे पास जो डिवाइस है वो है मेरा पोको एक्स टू और मैंने रेडमी नोट टेन एस में भी चेक कर लिया है, उसमें भी ये वर्क करता है। पोको एक्स टू वर्जन की बात करें तो वो रन करता है miui 12 का 12.5.7 वर्जन और जो Redmi Note 10 S है वो वर्क करता है miui 13 पर। तो दोनों डिवाइस में गाइस ये मेथड वर्क करती है। कोई भी एरर आती है तो वीडियो को एक बार रिवाइज करके चेक कर लीजिए, क्योंकि एक भी स्टेप मिस कर दिया तो ये वर्क नहीं करेगी। तो डेफिनेटली वीडियो पसंद आया हो तो मेक श्योर आप हमारे चैनल techrush को सब्सक्राइब करें और कमेंट करके जरूर अपना ओपिनियन बताइए कि आप लोगों को ये आज का जो वीडियो है वो पसंद आया या फिर नहीं। तो चलिए गाइस मिलते हैं अगले वीडियो में और सभी डाउनलोड फाइल की लिंक मिल जाती है डिस्क्रिप्शन में, तो डेफिनेटली चेकआउट करना मत भूलना। तो अगले वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद।